मैं अपने गुरिया राने के सर में तेल डाल दू? सारी दुनिया के पेरेंट्स अपने बच्चों की हेल्प करते हैं कि वो बाहर जाके सेटल हो सकें और हमारे आ मुहापद का मतलब है सर में तेल डाल दू चल अपा के पास इतने पैसे? अब आपने घर के बच्च्टी जहां रिष्टे कमजोर हो जाएं वहाँ घर टूट जाते हैं ऐसे टूटे हुए घर का मुझे क्या करना है? आप जरा रिष्टों को मजबूत कीजिए घर की दीवारों और च्च्टों को तो हम मजबूत बनाईगी देंगे मॉडल स्टील आओ एक मजबूत घर बनाते है असलाम अलेकों नाजरी मैं हूँ शाहिद मिया प्रोग्रम खौबों से तब्रीद तक के इस सफ़र में Made in Pakistan and Believe in Pakistan के concept के साथ Powered by Model Steel Group of Companies व्योज़ जैसा कि आप जानते हैं कि Asian Trade TV की हमेशा से रुआयत रही है कि पाकिस्टान को soft image को promote करने के लिए हम हमेशा ही बहुत जादा interesting personalities को आप से मलवाती हैं हम ऐसे success stories कवर करने की कोशिश करती हैं जिन्होंने ना सिर्फ अपने मुलके पाकिस्टान के लिए बहुत जादा सफ़र्व किया होता है बलकि आपने शोबे में रहते हुए उनकी बहुत सारी खित्मासा ने जाम दी होती है उन्होंने आज इसी सलसले में आप यकीन मानिये कि मेरे साथ एक बहुत नामवर खातून मजूद है और किसी तारुफ की वर्ड चोटे पढ़ जाएंगे में उनके लिए मुक्ताज नहीं है शायद उनका कैलिबर उनका काम उससे बहुत उंचा है पंजाब की अगर बात करें हम और पंजाब के बाद अगर हम लाहुर की बात करें तो लाहुर में उनका गराना बहुत ही ज़्यादा एक सियसी गराना है और एक लोगों के अगर हम देखें फुलाव बैबूत के हवाले से, CSR के हवाले से उनकी खित्मात पहले भी थी, अब भी हैं और रहेंगे भी उन्होंने जब भी उनको मोका मिले उनको और उनके घरवालों को उनके खानदान की जो भी किसी मेंबर को भी मुलके पाकिस्तान की खित्मत करने के लिए उन्होंने अपने बसाथ से बरके पाकिस्तान के लिए बहुत कुछ करने की कोशिश किया जी हाँ मैं बात कहरा हूँ लाहुर की एक नामवर शक्सियत समीना खालिद गुर्की साहिबा जो के इस वकत वुमेन पंजाब की प्रेजिनेंट है पाकिसान पिपल्स पार्टी की और और भी बहुत सारे डैजिगनेशन उनके पास हैं और गुर्की होस्पिटल की डिरेक्ट जो उन्हों ने खौब देखे थे बच्पन में क्योंके मेरा सिलसले है खौबो से तबीर तक वो खौबो की तबीर उनको मिली है के नहीं मेरे साथ है यह गा पावर्ट बाइब मॉर्स डिल्ट गुरॉप ऑफ कंपनीज जी असलाम उलेकूम अलेकूम तो माई शो खौबो स खातून के इंटर्विव करने जा रहा हूं जिनकी मैंने जैसे अपने तार्फ में का है कि ना सिर्फ आप की बलके आपके पूरे खानदान की बहुत ज्यादा खिदमात है पंजाब में पाकिसान के हवाले से तो समीरा जी सबसे पहले बताईएगा यह खौबो से तबीर का जो सफर था जबके आप खासाती तोर के उपर स्यासत में आई हैं तो यह किस तरह से यह सारा कुछ थोड़ा सा बच्पन की बाते सोरह से शेयर किजेगा उसके बाद हम आज की बात पर आंगे बिसमिल्ला राख माने रहें बहुत शुक्रिया शाहिद आप ने मेरा ख्याल ह कि यह बहुत अच्छा मैसेज होता है जो इस तरह जाता है और सब लोग इसको देखते हैं वैसे तो यूजिली आपकी राख के मुतालेग यह तना नहीं लोगों को पता होता लेकिन शुक्रिया आपका कि मैं आज आपके साथ हूँ मेरा जी बच्पन जो है मेरी जो लेकिन अच्छा मेरे बच्पन में जरूर राज पर्स ना जिकर कारी हूँ कि मैं स्कूल में जाती थी ना तो उनोंने मेरे अमी से एक दिन का कि बहुत डिफरेंट है और आप देखना कि यह कुछ करेगी अपनी जिंदगी में ना तो उस वक मुझे उनके ना लगा कि उनो कि उन्हों ने मुझे इस तरह मतब जाज किया है तो उसके बाद ताइम के साथ जब हमारी फैमिली में जी शादियां ग्रेजुएशन के बाद बाद कर दी जाती थी ना तो वो मेरी हुई और वो प्लेटिकल फैमिली और बहुत स्ट्रॉंग थे तो उसमें आके मैंने अप मतलब गौडड़ गिफ्टिटी चीजें होती है लिडर्शिप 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 कौलिटी जो होती है तो वो थी थोड़ी सी और मैं और चीजों को खुद करती थी और एक जैसे बच्पन में न इन चीजों को के बहुत ज्यादा ताइम पे और सारा तो उसमें मेरा यहां जी वो मैं बहुत पंक्च्वल मैं कोशिश के बावजूद भी नहीं कर सकते हूं तो मेरी हर चीज़ काल्कुलेटी है तो उसमें पिर यह है कि उसने मुझे बहुत है पी की और बहुत बड़ी फैमली थी मेरे इनलॉस की और उसमें सब फिर माशालला वेरे बच बच्चे भी है जी चार बच्चे हैं दो गेटियां दो बेटे तो फिर उसमें आके पॉलिटेक्स में ही है कि आइडियल जैसे होता है स्कूल कॉलेज लाइफ में स्कूल में थे जब भुटो सहब को हमने उनके जब रसे लिए नो सोजी वो उनको आना और हम बहुत होटी क्लासे में और वह जाते थे निसलीफ में उनके लियोने वेलकम करने के लिया और इस तरह फिर उनको सब जाएब से तो नहीं प्र जब वो बहुत ज्यादा इंप्रेस में तब वे थे तरही समीट था पुरी दुनिया के लिए तो बहुत ज्यादा जैसे उनकी परस्टनालिटी से पिर जब शादी के बाद प्रिटिकल फैमिली में मैं आई हूं तो फिर यह है के अपने सारों को देखा और उनसे बहुत कुछ लिए कामी लोगों के लिए आश्ता कर रहे हैं और उनसे के लिए रजी चुह है और थ पूरा करने की कोशिश करते हैं लेकिन अफ मेरा ताइम और मैने जो देखा है की बिवी साहभा को माबे नजीर साहभा को तो कि अपकी अपकी आप्स्टाइस थी उनी को और फिर मुझ लेकिन यह के बीबी साहब से मैं जब खाले साब मैंने थे ना इंटी थी में उस से ज्यादा मुका करीब से मिलने का हुआ और उनको देखा और सारा तो फिर उसके बाद तो मेरा नहीं ख्याल है कि कोई ऐसी परस्नेलिटी और हो जो आप आप आदे है जो बड़ा गैप है जो मेरा नहीं खाले कभी पूर उसके उनकी शिक्सियत ऐसी थी डैनमिक एक ख़तून थी वह जिनको देखते ही ना इंसान में एक सक्तगासा आजाता था तो आप तो बहुत करीब रही है तो हाओ डू यू फिल यानि कि आपको कैसा लगता था यानि कि जब आम मुतरमा से मिलत होते हैं उसमें यह है कि पीप सहब ना एक जैसे कहते हैं ना मुकमल तो कोई लेकि वह मुकमल थी कि उन्होंने हर रिष्टे को और हर पुजीशन को अब देखे ना कि इतनी यंग थी जब प्राइम मिनिस्टर बनी और उन्होंने जो मतलब ताफ टाइम देखे थे अपने जाने के बाद आप देखे ना लोग कहते हैं कि बुट्टो की लेकिन उसके बावजूद उनके पास हर असाइश थी लेकिन उन्होंने अवाम के लिए लोगों के लिए पाकिस्तान के लिए बहुत टाफ और बड़ी मुच्चिले देखी ना फिर उसके बाद जैसे कहते हैं अज़ा है सोना कुंदर बाद बाद जाते हैं मुच्चर इस तरह हो गी थी और आप देखें कि हमारे लिए बहुत ज्यादा यह हम प्राउट फील करते हैं जब हम देखते हैं कि बाहर की जुट्टी में जब आपने लेक्च्चर के लिए जाती थी तूने कितनी रिस्पेक प्राउट मिलती थी और कैसे तो इसलिए आज अब हमारे जो चेर्मैन है वो भी चूंके उनमें भी वो सब चीजे है और आगे ताइम के सासाथ वो भी निकरेंगे और उसमें और इंप्रूब्मेंट भी होगी और पाकिस्तान की बहुतरी के लिए क्योंके नाना फिर वाल जैसे कहते है ना ग्रासरूट से उन्होंने देखा ना क्या चीजे थी जिस पर भुटो सामने डिसीयन लिए आगे फिर उनकी मतलब मुस्तरमा ने लिए जर्दारी सामने लिए उन्होंने भी बहुत जयाद ऐसे किया जो के काम नामुम्किन थे जबके 2008 में पाकिसान पीप कि बिलोचिस्तान को उनके चीजे राइट पार्टी ने पहले भी फाउंडेशन को मझबूत किया पाकिसान को बाद में भी उसको जो है और मझबूती दी है जी नो रवट तो यह सब चीजे हैं और आज हम अलम्दोलेला मुझे है कि मैं अपनी अब चैर्मैंन साब के दुआ भी है हमारी कोशिश भी है कि हम उनके लिए जो भी कर सके जी बहुत अच्छी बात किया अपने लेकिन इसको मजीद हम बढ़ाएंगे इस टाइम टाइम एक शौट से ब्रेक का हम मिलते हैं अफर दी शौट ब्रेक का हमारे पस सब से स्ट्रॉंगस जो है ना उनकी जिंदगी के हवाले से जी समीना जी वेलकम बैक वह बच्चपन के जो खौब देखा करते थी आप जो एक लड़की के स्पेशली ट्रडिशन हमारी फैमली से हैं हम पजाब की अपनी सिकाफत हैं और पिर लहौर की अपनी सिकाफत हैं और फिर आप जिस फैमली से अपने एक उसकी चाम और दाम हैं तो वह बच्चपन के जो खौब थे आपके वह अपर लगता है कि आज आप बतो यानि के प्रेजिदेंट वूमंच जो है पंजाब की पिबस पार्टी की वह इस शेव में पूरे हो गया हैं कि अभी कुछ और खौब हैं जो भी होना बाक कि मोका काम लोगों को मिलता है कई वाब रह जाते हैं लेकिन यह कि यह जो 2002 में यह बहुत मैं समझ क्यूंक के मेरे साथ कोई एक मिरेगल ही था कि जिस तरह मैं डिरेक्ट पॉलिटिक्स में आगी ना मैंने कभी तसववर भी नहीं किया था तब हुआ भी जैसे एक जहन में मैं कि छालिद साथ की होते हले हुए यह पनी प्रफीमिली आ यह जे अ एक यह त домой मुझे मुझत मिल टे तो शायद यह से आपने भाले इसा था ना मैं नहीं कर सकता है कि मैं लोगों में जाती थी, फंक्शन अटेंड करती थी, उनको जो कुछ भी कॉलेजिस में जाना और वा गए लेकिन है कि अब मुझे जो था ना कि मैं खुद से, तो उसमें पिर होते हैं कि बहुत सारे काम आप कर जाते हैं जब आप कुछ पुजिशन में होते हैं, तो मु पाकिसान पीपल्स पार्टी की लेकिन मुझे पूरी कवातीन के लिए लाग, मैं सोचती हूं और कोशिश करती हूं कि उनके लिए कुछ कर सको, यह उनको इंपावर करने के लिए आपके और अपकी पार्टी ने कुछ? मुझे बिलकुल पार्टी ने तो जी बहुत सारे हमारे पस सबसे स्ट्रॉंगेस्ट जो है ना प्रोग्राम वह यह है कि कि अलोवर पाकिस्तान आपने कोई भी मैसिज देना है तो वह घर घर और जाती है उस वक्त बीबी का कॉंसेप्त था कि यह लेडिज ही है जो घरों में जा सकती है और उस वकत वह बिचारी इतनी उनम पूरे पाकिस्तान में हर एलिया में हर एलिया में जैसे के डिफिकल्ट एरिया में लेकिन उसमें आपको वह मिल जाएंगी जो यह बहुत बड़ा मेसिज दे रही होती है जैसे जी हमारे पोलियों के हैं मतब हैल्थ के हवाले से जो भी है वह पूरे पाकिस्तान में सिरफ यह नहीं किसी एक सूबे में पूरे पाकिस्तान में यह बीबी ने उस वकत किया था उनका इनिशिटिफ ता गोड माश्री और उस वकत उसमें बहुत सारी लेडिस पता नहीं पता कई है तो उन्होंने शुरू किया था जो आज तक चाल रहा है इसी तरह मैं अपने फिर उन् निजर इंकम सपोर्ट से हम लोगों को एल्प करते हैं तो पार्टी के हवाले से हमें बहुत सार्म मिल गया ना मुझे जिससे के हम आगे डिलिवर करते हैं लेकिन वैसे भी यह है कि मुझे चुके कॉंसिच्वेंसी मेरी है फिर मैं पंजाब की प्रेजिएंट उ पूरे प तक पूंच सके लेकिन मेरा ही है की यह यहोगों के मुझेख स्थै निजब लोगों के लिए उसमें मेरे लिए कोई ऐसा नहीं होता कि मैं कि यह मेरा टाइम है यह मेरी फाहले है मेरे लोगों को सुछ जब हम gua क्रेज़ मेरे अपनी फैमली भी आपकी है और जहाने में प्रटीन की एक रूटी इसए अपनी लीडर्शिप और जखा और आप कि आपने कुछ देलिवर करना है, तो फिर छीज एदेखा हैं, और नाती जुँड़ नाती जाया करती हैं, एक बीडर्शिप ज़र्डारी नाती है, तो यह जा आप कि एक दूल आपनी ज जिन्दगी भी आप देखें कितनी सिंपल थी एक चादर मी तब इतनी बड़ी लीडर आपको नजर आती थी कोई वो इसी आरे फिर आप अपनी परस्नल जो होती है जीजे उसको छोड़ देते हैं पिर आप पुबलिक फिगर होते हैं और आपको वाहें पर सिंपल लाइफ ज कि अग्माद भी हैं और सियसर के हवाले से जैसे गुर्की हॉस्पिटल अगर पंजाब की अगर हम बात करें लाहूर की बिस्पेशली तो एक ऐसे इंस्टिट्यूट है प्राना इंस्टिट्यूट है जहां पर हर गरीब इनसान का मैंने खुद से देखा है मुआइदा भी की है कि उसका इलाज बिला तफरीक किया जाता है यह बहुत एक नॉबल कॉज है जिसके लिए आप लोग वक्त किया गया है तो यह आप इस तरह के कुछ और प्रोजेक्ट करना है प्लैन आपका आगे लाने का गुर्की की तरह का एक होस्पिटल क्योंकि गुर्की एक ब्र है जिसको जितना भी एक्स्टेंड करें वही काम है उसके लिए वहां पर जितने एंपलाइज हैं जैसे उनको उनकी फैमिली को हैल्प किया जाता है जितने भी है इस वकर 2000 के करीब हो गया है तो यह है कि उन लोगों को सबसे में बात हुए है कि हमारे पस एक एसा जहां पर हम लोगों को अकॉमोड़ेट कर सकते हैं फिर अब जैसे उसका कालेज बन रहा है अच्छ अच्छ एच्छ इड़ अगर जैसे डेंटल कॉलिज है फिज्यो ठैरपिस्ट का है फार्मसिस्स्स का है फिर वह उसकी आगे से अडिशन जैना उसमें जारे है तो यह बी एक है उ पर इसी तरह हो गा के बाकी कॉलिजी से फ़राग होगे, जैसे भुर्की होस्पिटल फ़राग है वैसे बाकी उसके सब से रिलेटिद चीजे जो फ़राग होगी पर यह कि अब कोशिश हम पहले सही है जो तब इस वकत बूरी जैसे दुनिया मे नहीं है कि अभारे जो है और हमारी चेर्में जो हैं ऑदो आमिर आजीज वो दो डेन बीद ते हैं, दूसरे कंट्री से लोग आते हैं, वो जाते हैं तो एक बड़ा अच्छा इमेज लें ले के जाते हैं, तो वो जो अभॉम है न गुर की फैमिली का, क्योंकि वो ये जो चीज जो हो जितनी भी पार्टिस्पेशन करते हैं, वो इसी लिए करते हैं कि ये इंडिविजुल जो है, किसी का, मतलब एक था ना, खुआप तो था लेकिन आगे जो है उसके सभी हिसादार है, और सभी इसमें पार्टिस्पेशनल चीज़ मैं एड़न कर दो मुझे मेरे नौलिज में कि इसमें कैंसर की थरॉफी के लिए अपनी कुछ जिए अपनी कुछ इसमें अपनी साइबनाइफ का शुरू है और जो लास्ट हमारी मीटिंग हुई है वोड की लास्ट वीक उसमें के 250 से ज्यादा पेशेंट जो है और उसमें तक्रीब 98 परसेंट जो है वो मतलब सभी का जारिया भी है यह कॉंटिन्यूसली करना पड़ता है इसमें फिर यह ब्रेक नहीं आते हैं आने भी नहीं चाहिए यह जो काम ऐसे जी नाजरे आप देख रहे हैं प्रोग्रम खौब से तबीद तक की और मेरे साथ आज इसमेना खालिद गुरकी साहिबा इस वकत मैं एक आखों लोगों ने जो कि अन्मीलीवेबल है और लोग कहते हैं इससे बड़ा पार्सम इस्तमा कोई नहीं तदिया है वेल्कम बैक नाजरेन खौब से तबीद तक सफ़ा पावर्ड वाय मॉडर्स ट्रिल गुरॉप अफ कंपनी जी समीना जी थोड़ा से की बिताईयेगा क आज की औरत को आप कहां देखती है आज की औरत को अगर वैसे देखा जाए जैनली तो वह बहुत आगे पहुंच चुकी है जैसे हमारी लेडी से तब आप देखे ना के हर जो है शोबा उसमें वह टॉप पे हैं लेकिन जो एक्चुल पाकिस्तान के लिहाद से बात करोंग क्योंके बाहर से बात बात ऑपरचुनिटीज हैं पाकिस्तानी औरतों को अगर उनको देखे तो वह चंद खवातीन हैं जो के इस वक्त गोल्ड वैडल भी ले रही है जो चोटियां भी सार कर रही है हमारी पालेट भी है गेम्स में भी इस वकत हमारी जैसे डिफरेंट गे हैं जिसमें बहुत काम की जरूरत है क्योंके ये तो मतलब एक दो परसेंट लोग होंगे ना जब कि आप देखे ना हमारा 22 कोड से भी ज्यादा मेरे परिफ्रीज में अगर आप देखे रूल एरिया तो इतनी सिंपल लाइफ लेकिन वहां से भी मैंने देखा है और मेरे ल अगर मेरे अपने हलके में भी जो बच्ची आप अजाज़त दे रहे हैं वह अपनी जैसे के अपने गेम्स का का इना तो कुछ टीमो का हिस्सा भी है लेकिन है मेजॉरिटी को अगर देखे ना अवेरनेस उनमे आ रही है लेकिन ग्रैजूलिय आ रही है ना कि जैसे वह कुछ अगर इजाफा भी होता है लेकिन वह अफोराइद नी कर तो यह जो चीज ड़ित है अब हने बच्चे इन करती तो फिर भी तो जग अँप जाते है हलांक elder मैं जिसमे मैं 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 मनीस्टर थी तो Sosial welfare मुनिस्ट्री में हमारा बैतुलमाल का सोचल वेलफिर में तो नहीं यह हमारा बैतुलमाल एक अदारा है पूरा तो उसमें हम लोगों ने बहुत सारे के उनको इंसेंटिव देखके ना हमारे स्कूल जो हैं लेकिन वो ना काफी चीजे है ना जब तक पूरा ओवरॉल नहीं पहुत सरे निए टीजेटिव लेते हैं पंजब लेवल पे ली हैं सेंथ पे ले लेएं कि नबी बहुत जरूरत है और कवातीन के ओर भी बहुत सारे मिसाहिए होते हैं के इजु कि देखा जए आज अज वारे लेटरिसी रेट बहुत कमनें इस कंपे शलीलंका बंगला दे जी देखे ना बंगलादेश का कितना है, इंडिया जी तो हमारे में ये है, अभी तब मैं जा उसकर मैंने जो है, सबसे ज्यादा के लोग अफोर्ड नहीं करते ना, इक्सपेंसिव चीजे हैं, फिर बच्चियों का आना, क्योंकि काफी करीब से और मैं इसका पार्ट रही कि एक उनने ट्रांस्पोर्ट का मसला होता है, विलिजिस से आना, स्कूल तक, यंग बच्चियां होती हैं, पेरेंट्स डरतते हैं, बिल्कुल, हरास्मेंट वगएर इस तरह के बादेश के लिए और पिर शादियों के बाद भी कुछ मसाइल होते हैं, हमारे फैमिलीज में अरतों के हैं, काफी सारी प्रॉब्लम्स हैं उनको फेस करना पदेश हैं, हमें बहुत ज्यादा जरूरत हैं, अच्छा इक चीज बड़ी इंपॉर्टन है, एक टाइम था कि पंजाब में पिपल्स पार्टी का सुनेरी दोग था हर तरफ, मुझे याद हैं, अंकल जंगीर कि भजर से लेकर जब मुथरमाई थी तो वो एक बहुत एक गोर्डन एरा था, उसके बाद ऐसा क्या हुआ कि पंजाब में अप रिवाइवल तो हो रहे हैं पिपल्स पार्टी का, ग्राजुली, लेकि उसके बाद थोड़ सा हमुशी होगी थी, क्या कोई पार्टी के कि मुथरमा के साथ ना, हमारे पास वो जो गैप आया ना, तरदारी सब तो जेल में थी, बी बाहर थी, लेकिन आप देखें के बीबी को जब 2007 में वापस आई हैं, तो लाखों लोगों ने, जो कि अन्मिलीवेबल है, और लोग कहते हैं, इससे बड़ा पार्टी से बड़ साथ, इसी था, बिल्कुर ऐसी था, इतना राश हो रहा है, इसी तरह कराची में खुद वहां पर शामिल थी, मैंने बीबी को एरपोर्ट पे मताब रसीव किया लेकिन राश इतना था, उसके बाद लेकिन हम बीबी के ट्रक पे गए थे, बड़ी मुखिल से गए थे, मेले अजूदा भी जो पिछला सेट अप था, उन्हों भी पंजाब साथ, पीपल्स पार्टी को नो मिला तो लोगों से फिर थोड़ी सी दूरी आपको पता है के पार्टीों के साथ-साथ यहां पे जरूरतें भी कुछ होती है लोगों के सबसे इंपोर्टें है और आज कल पी सबस्ती होते है वह तो देखे है हमने हर दोर में है तो सब बंदे, बरदाश नहीं कर सकते चीजे तो भिसी तरह वो इसका मौ लेकिन शल लेकर आंब जरुदारी भी दार्टी 제가 to कि यह बहुत प्यार करने वाले लोग इस पर कोश्या कि नहीं लेकिन थोड़ा सा चेंज मैं मतब आप ज़रूर बताऊंगे क्योंकि यह मैसेज अगर कि हमारी जो यंग है ना मतब जिया यूथ जो है उसको थोड़ा सा उनका जैसे सोचल मीडिया के थूरू उन पर एक इंप हमारा जो यंग लीडर है ने इस वकत वो लावर बतोजर दाने है वो है ना तो अब है कि उनका जो मैसेज होगा ना मारी जूथ यूथ से अट्रेक्ट भी होगी और उसके फिर उसे फॉलो भी करेगी तो दूआ भी है कोशिश भी है कि एक्ट्यल जो रैलिटी जो होती है हवाई बातों में नहीं जाना चाहिए और जो खॉआफ देखिए उनकी तबीर पूरी होनी चाहिए नहाँ जो है अब जिस प्रोग्राम जी तो खॉआब को जो है तबीर के लिए ना अब को प्रेक्टिकल होना पड़ता है तो खॉआब तो मारा यह था ना रोटी कपड़ और उनोंने दावे किया कि हम 50 लाग घर देंगे, करोड नौक्रिया नहीं नहीं दे जा सकी नहीं नहीं दे जा सकी लिए लेकिन बुटो साब ने दी कि आज वो करोड़ पती बन गया है जिनके पस वो गार है उनकी वेल्यू इतनी बढ़ गी है बिल्कुल पूरे पाकिस्तान अगर मैंने देखा है तारीक को पड़ो ना तो जो मारे मुलक के मजदूर को राइट्स पिले है वो बट्टो साब ने दिये थे शेह उसके बाद कोई लीडर इस पाय का आया ही नहीं है जुलफकार अली बट्टो साब के बाद कि उसने गरीब के लिए सोचा हो ये बात हकी अगर कोई शक्किक गुझाईश नहीं है और उनोंने उनको कॉंफिडेंस भी दिया जी अगर्णा सिर्फ अपनी शनाक्तो दे इस शनाक्ती कार्ड की सुल्मिश लेकिन यह है को उनोंने वो ओन ने ओन ने ओन आज हार बंदा जो है वो बात कर तो यह सारा कुछ यह है कि अगर पाकिस्तान के लिए जो कुछ किया हो हमेशा है रहे गना एक जैसे कहते है किसी चीज की फाउंडेशन या बन्यात तो बुटो साब ने बनाई है सब चीजों की बिए नहीं अगले कुल तो कोई भी नही होता है अर बंदे में इनसान वे तो कामिया भी तो कुछ अ लीडर्शिप कॉलिटीज और लीडर जुरूरी नहीं होता कि वो फरिष्टा तो नहीं होता ला जी हमारे में सी होते है ना हम लोग एक चुनते हैं लीडर को बना तो अब इतना क्रिटिसाइज करते हैं कि पॉलिटिक्स को मैं समझती हूं जितना ज्यादा पॉलिटिशन की लाइफ मुश्किल होती है ना कि वो हर वकर ड्यूटी पे होता है उसको रिस्पॉंस देना होता है लेकिन इनो ने तमाम सब लोगों को बोल बोल के ना एक ही लाइन में खड़ा कर दिया है कि जिस सब पॉलिटिशन एक्षिन पॉलिटिक्स चेंज होगे इसके अदवार भी चेंज होगे इसके मकासद भी चेंज होगे हैं देखें कुछ लोग तो है ना जो अपनी जात के लिए करते हैं उनके मकसद ही फरग होते हैं वाज इदर काल उदर तो जो मतला हम समझते हैं कि ये एक खिदमत का समीना जी ये बताईएगा कि आपकी फैमली में से आप बचों में से इस लेगिसी को लेकर कोई आगे चलेगा जी मेरे दो बेटे हैं और मेरी ख्वाहिश है कि मेरा बड़ा बिटा ग्यूंकि उसके पास अपने उसने वालिद को देखा थोड़ा सा इमने उनके साथ काम किय बड़ा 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 जादा इस चीज का एक्सपीरियंस पिर मेरे उसने दोनों अलेक्शियन जो है वो मेरे साथ हैल्प की एक तो दोनों ही खर हमारे तो खाले सब की जिंदगी मेरे होए दोनों जो बाद में जो लड़े हैं वो भी लेकिन काम्याबी वाले तो वो थे मैं चाहरी हूं कि अब इस सेलेक्शिन में बेटा मेरे साथ चोहाँ आप पी एलेक्शिन कंसेट्स करेंगी और वो भी करेंगा जी और नेशनल टिकेट पर के नहीं हम चुछ के हमारी कौन सीच्वेंसी है तो मेरा है कि वह आगे जो पंजाब के हमारे उसमें आए और मैं आग क्योंकि मैंने आगी परसनली प्रसनाइलटी में अदेखगा आपके इस तनी सौौफ शफ शक्सियत के मालग है तो मुझे नहीं लगता है कि आप एक यह निना लिडर भी हो सकती है या शायद हमारे हाँ देखा गया जो एक लीडर होता है वो इतने सॉफ्ट यानि के परस्नालिटी के मालिक नहीं होता है मैसेज मेरा यह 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 लेडिस के लिए के जी आप कभी भी अपने आपको यह मत समझें कि आप कुछ कर नहीं सकती हैं तो मेरा हर बच्ची के लिए जो यांग है आप इरादा करके निकलें तो उसमें आपकी सक्सेस जरूरी लाजमी है और उसमें यह है कि आपकी सामने जैसे आप रखें मुहतना बेनजीर साहिबा करो कि सारी जिंदगी स्ट्रॉगल के बावजूद लाटाला नहीं इतनी काम्याबियां दी और हर रूप में दी मां के रूप में लीडर के रूप में अपने मतलब बेटी के रूप में बेहन क तो ये जो चीजे हैं हमें उनको सामने रखते वे हम बहुत एतराम के साथ कि हम उस दौर का जिकर तो करते हैं हमारे जो मदीना की रियास्त और वो लेकिन हम इस काबल नहीं हैं हमसे देखके सोचे हम अगर आज की दोर में रहते वे उसको जहर में लाकि अपने आदा तमाल तो इंशाला काम जा भी दूर नहीं होती है नो डोड़ जी इसमें कोई यानिके शाक की गुजैशनी समीना साहिब आपका बहुत बहुत शुक्रिया आज आज आप हमारी स्पेशल गेस्ट हैं मॉर्रल स्टेल गुरूप अफ कंपनीज की उन्होंने एक एक स्पेशल गिफ्ट आपके लिए बजवाया है जो आपको हमेशा यात रहेगा कि आप हमारी सफर में साथ थी जी सिस्टर आपके लिए स्पेशल गिफ्ट है मॉर्ल स्टेल गुरूप अफ कंपनीज यह हमारा बलीव है पाक्सान की प्रोडेक्स के ओपर यह पाकसान रीडिंग ब्राइंड उन्हों आपके लिए यह गिफ्ट पेचर थेंग यह थेंग यह मैं अपने गुरिया रानिक सर में तेल डाल दूँ अपने बच्चों की हल्प करते हैं कि और वह बाहर जाके सेटल हो सके हैं और हमारे मुहबद का मतलब है सर में तेल डाल दो जलो अब आपके पास इतने पैसे अब आपने घर को विष्टी जहां रिष्टे कमजोर हो जाए वहां घर तूट जाती है ऐसे तूटे हुए घर का मुझे क्या करना है आप जरा रिष्टों को मजबूत कीजिए घर की दीवारों और चटों को तो हम मजबूत बनाई देंगे मॉडल स्टील आओ एक मजबूत घर बनाते हैं आप कर दो